क्या आईटीआई या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कोर्स करने के बाद भी आपको जॉब नहीं मिल पा रही है? दोस्तों, आप नौकरी के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ShramIN Shala आपके साथ है। आप हमें YouTube, Facebook, Instagram और व्हाट्सएप के माध्यम से कमेंट करके अपनी परेशानी बता सकते हैं। हम आपको जॉब दिलाने में आपकी मदद जरूर करेंगे। तो देर किस बात की, इस वीडियो को देखने के बाद आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारी टीम आपको आपकी मनचाही जॉब दिलाने में पूरी मदद करेगी। तो चलिए अब आज के टॉपिक पे बात करते हैं। दोस्तों, हमारा आज का यह वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अपनी आईटीआई की पढ़ाई टूल और डाई मेकर ट्रेड से पूरी करने के बाद सरकारी नौकरी की तलाश में है। नमस्कार, मैं हूं कमल शर्मा, आपका होस्ट, दोस्त और बड़ा भाई, और आप देख रहे हैं ShramIN Shala. आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की जानकारी देने वाले हैं जिनमें tool and die maker की जॉब वैकेंसी सबसे ज्यादा निकलती है। लेकिन इसके लिए आपको हमारा यह वीडियो पूरा देखना होगा। इसके साथ ही वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक बोनस टिप का सरप्राइज है। tool and die maker का काम dies, moulds, die casting moulds और तरह-तरह के मैकेनिकल डिवाइसेस को बनाना, उन्हें रिपेयर करना और उन्हें मॉडिफाई करना होता है। इस काम को करने के लिए tool and die maker की मेजरमेंट स्किल काफी अच्छी होनी चाहिए। tool and die maker का काम मशीनिस्ट से काफी मिलता-जुलता होता है, इसलिए दोनों को लगभग सेम स्किल सीखने की जरूरत होती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं उन पांच सरकारी विभागों की जिनमें tool and die maker की जॉब वैकेंसी काफी ज्यादा निकलती है। सबसे पहले हम उस सरकारी विभाग की बात करते हैं जो पांचवें नंबर पर है, Delhi subordinate services selection board यानी कि DSSSB tool die maker trade से आईटीआई पास आउट्स के लिए जॉब वैकेंसीज निकालता है। यहां क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर की पोस्ट पर वैकेंसी निकाली जाती है। दिल्ली में इस पोस्ट पर सरकारी नौकरी करने के लिए आपको रिटन और स्किल टेस्ट क्लियर करना होता है। यहां आपकी सैलरी 19 से अट्ठाईस हजार के बीच होती है। अब हम चौथे नंबर के सरकारी विभाग नेवल शिप रिपेयर यार्ड की बात करते हैं। इस विभाग में tool and die making के ट्रेड से आईटीआई करने वालों के लिए मेंटेनर की पोस्ट निकलती है। इस पोस्ट के लिए आपको रिटन के साथ स्किल टेस्ट क्लियर करना होता है। यहां आपकी सैलरी 20 से तीस हजार के बीच होती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं उस सरकारी विभाग की जो तीसरे नंबर पर है। हम बात कर रहे हैं भारत सरकार के मिंट की। Tool and die making trade से आईटीआई करने वालों के लिए भारत सरकार टकसाल में जूनियर टेक्नीशियन की पोस्ट पर वैकेंसीज निकालती है। इस पोस्ट पर सरकारी नौकरी करने के लिए आपको कंप्यूटर टेस्ट क्लियर करना होता है। यहां आपकी सैलरी 20 से तीस हजार रुपए के बीच होती है। अब हम बात करते हैं उस सरकारी विभाग की जो दूसरे नंबर पर है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आने वाले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की।
इस सरकारी विभाग में आईटीआई से tool and die maker trade से पास आउट होने वाले कैंडिडेट्स के लिए टूल मेकर की पोस्ट पर जॉब वैकेंसीज निकलती है। इसके लिए आपको रिटन और ट्रेड टेस्ट क्लियर करना होता है। यहां आपकी सैलरी 20 से पच्चीस हजार के बीच होती है। दोस्तों, अब आपका इंतजार खत्म हुआ। अब हम बात करते हैं उस सरकारी विभाग की जो पहले नंबर पर है। देश की राज्य सरकारों के अंतर्गत vocational educational and skill development को बढ़ावा देने के लिए विभाग बनाए गए हैं। इन विभागों में craft instructor, tool and die maker की जॉब वैकेंसीज निकलती है। कुछ राज्यों में इस पद के लिए उम्मीदवारों का चयन मेरिट बेस पर किया जाता है, जबकि कुछ राज्यों के विभागों द्वारा इसके लिए एग्जाम लिया जाता है। यहां आपको हर महीने 35 से पचास हजार रुपए की सैलरी मिलती है। ये थे ITI tool and die maker trade से सरकारी नौकरी पाने के लिए बेस्ट Government Department और उनसे जुड़ी जरूरी जानकारी। उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए काफी मददगार साबित होगी। अब बारी है बोनस टिप की, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किन-किन बड़ी प्राइवेट कंपनीज में tool and die maker trade से आईटीआई करने के बाद जॉब मिल सकती है। Maruti Suzuki, Honda, Tata Motors जैसी बड़ी कंपनियों में आपको जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, अब आपके पास सवाल पूछने का मौका है। इस वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके अलावा आईटीआई सर्टिफिकेट कोर्स से जुड़ी जानकारी पाने के लिए या अपने ट्रेड से रिलेटेड जॉब पर अप्लाई करने के लिए आप ShramIN Jobs ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। हम इस पर आईटीआई से रिलेटेड सभी जॉब्स और कोर्सेज की डिटेल पोस्ट करते रहते हैं। ShramIN Jobs पोर्टल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। हम हर दिन आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर आते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं आपसे विदा लेता हूं, मिलेंगे अगले एपिसोड में। तब तक देखते रहिए ShramIN Shala। नमस्कार।
श्रम इन जॉब ऐप पर आप जैसे लाखों युवा जॉब पा रहे हैं। आज ही श्रम इन जॉब ऐप पर जाएं और अप्लाई करें अपनी पसंदीदा जॉब के लिए बिल्कुल फ्री में।